तो जैसे banknifty ने तीन दिन परफॉर्म किया, एग्जैक्टली सेम एक ही रेंज में रहा, रेंज बाउंड है, रेंज थोड़ा सा भी शिफ्टिंग ऊपर हो चुका है। अब जब तक ये लाइन है 41401 के ऊपर banknifty नहीं निकलता तब तक हमें कॉल साइड नहीं जाना है। ये लेवल याद रखिए 41401, 41401 के ऊपर जैसे banknifty निकलेगा हम कॉल साइड जाएंगे, तब तक हमें पुट साइड ही रहना है या नो ट्रेड में हमें अ, बैठना है मार्केट को ऑब्जर्व करते हुए। अब अगर ये ट्रेंड लाइन मैं यहाँ से देखता हूँ तो ये क्लियरली इसको ब्रेक करके ये नीचे आया है और ये ऊपर से अगर एक ट्रेंड लाइन आती है तो ये लेवल जब क्रॉस होगा, अगर समझो कल के दिन मार्केट फ्लैट ओपन होता है और फ्लैट होने के बाद अगर कुछ ग्रीन कैंडल इस हिसाब से बनती है ऊपर के तरफ, तो जैसे ही ये लेवल निकलेगा 41,300, 300 के ऊपर हम 400 तक का टारगेट रख सकते हैं। 100 पॉइंट हमें banknifty यहाँ से कंफर्म देगा क्योंकि ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा और 401 पे अभी इतनी बार अगर रेजिस्टेंस लिया है तो ये यहाँ से नीचे आएगा और नीचे आने के बाद कुछ ऐसा यू बना के फिर ब्रेकआउट देगा। तो ये सिंपल सी बात आपको banknifty में याद रखनी है।